जैहिं दोस्तों कैसे हैं आफ सब आज आप लोग के लिए मैं बहुत ही फेमस दो बुक्स का रिव्यू लेकर के आया हूँ जो कि इस टाइम पर मार्केट में है SSC के लिए ये बुक बहुत ही अच्छी मानी गई है तो मैं इन दोनों बुकों की बीच में बच्चों को बहुत कन्फूजन रहता है कि राकेट सादर सर की बुक लिए या किरन की लिए क्योंकि किरन की बुक बहुत पुरानी है और ट्रस्टेट है और राकेट सादर सर की point है कि इन में क्योश्टन कैसे है तो देखे दोस्तों problems तो इन दुरों में previous year sseg की ही दी हुई है तो इसका मतलाब है कि problems तो same ही होंगी difference ही है कि राकिश अद उसर की book में April 2017 तक के questions नहीं है मगर किरण में April 2017 तक की किस्टिन है ठीक दूसरा पॉइंट है सॉल्यूशन कैसे हैं सॉलीशन राकिषादवसर के वीडियो लेक्चर्स में उपलब्द हैं वीडियो लेक्चर्स में कैसे आप देख पाएंगे सबसे पहले आपको एक डाउनलोड करना होगा राकिषादवसर का उसके बाद जो मौजूद हैं वहां और राकिश रादर सर ने जैसा कि प्रामिस किया था कि सारे वीडियो लक्चर्स मेरे दोरह ही दिये गए हैं तो ऐसा नहीं है दोस्तों उस 60% में भी 20% के आसपास राकिश रादर सर ने खुद समझाएं वीडियो में बाकि 40% लक्चर्स आपको और किसी स थारनी समझाएं हैं ठीक लेकिन के बात करें तो के में आपको वीडियो लक्चर्स नहीं मिलेगा इसबात को आप ध्यान रखकें और इस प्रचेस करें तिसरा पॉइंट हे सॉल संसे कैसे दिए हुए है मैंने और रापने रख़ेजय और स्रके बिख में आप लोगा बता दिया कि ये वीटयो लॉक्श के माद्यम से सॉलिसन है मगर जो बुख में स्वило मतला क्या है कि थोड़ा सोड मैफर्स सॉलस नहीं दिया हूआ है उसमें चाहिए यह जी फ़शेभ फॉर्दा की widget की पुद्ध की बात करें तो जाद है चाहिए हैं में मिस्टेक्स रहते हैं दोस्तों हमेणा से हुआ तो स्पीआ ज्यादा हैं मगर वह ज्यादा मैटर नहीं करती है अगर आपका बेसिक स्ट्रॉंग है क्यांकि आप प्रॉब्लम्स लगाने जा रहे हैं प्रेवेश तो बेसिक आपको इस्ट्रॉंग ही होना चाहिए तो आप मिस्टेक्स को अपने आप जान जाओगे ठीक और फिफ्ट और लास्ट पॉइंट है दोस्तों प्राइज इन दोनों बुक्स की प्राइज कितनी है तो प्राइज के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दे दिया है दोस्तों आप इसको पर्चेश कर सकते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जा करके उस लिंक से आप इसकी price और rating दोनों देख सकते हैं दोस्तों ये कुछ points थे जिनको मैंने आपको बताया इन points को ध्यान में रखकर ही book purchase करें दोस्तों और इन दोनों book को purchase करने की कोई ज़रूत नहीं है दोनों में से कोई भी आप एक book purchase कर सकते हैं कोई ऐसा नहीं है कि ये book अच्छी है दोसी book खराब है जो भी points मैंने आपके सामने रख दिये हैं आप इन points को ध्यान में रखके ही book purchase करें दोस्तों thanks for watching दोस्तों